डियर स्टूडेंट्स आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको ऐसी टेबल्स के लिए ट्रिक बताऊँगा जिनके यूनिट प्लेस पे सेवन आता है। जिनके यूनिट प्लेस पे सेवन आएगा, ऐसी कोई भी बड़ी से बड़ी टेबल आज आप बना पाएँगे इस वीडियो को देखने के बाद बिना किसी बड़ी मल्टीप्लाई या एडिशन के। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे मैंने कुछ बॉक्सेस बना रखे हैं। आप कहेंगे बनानी तो हमें टेबल है तो इस बॉक्स का क्या काम? तो यही बॉक्स आपको जो है आज की ट्रिक बताएगा कि कैसे हम इसका इस्तेमाल करके आसानी से कोई भी बड़ी से बड़ी टेबल बना पाएँगे जिनके यूनिट प्लेस पे सेवन आता है। फर्स्ट स्टार्ट हम करेंगे छोटे से छोटे टेबल पे, जैसे सेवन से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आपको क्या करना होगा, बॉक्स बनाने के बाद आपको लिखनी है counting. One two three four five six seven eight nine. इतना लिखने के बाद अब सेवन की टेबल बनानी है तो यहाँ पे हम लिखेंगे जीरो। ठीक है, जीरो लिखने के बाद जीरो से जो नेक्स्ट नंबर होता है, जीरो से नेक्स्ट होता है वन, तो आपने वन वन ऐड करके यहाँ लिख देना है। Zero plus one one, one plus one two. ठीक है, इतना आने के बाद ये जो नंबर आएगा यहाँ पे थर्ड प्लेस पे, यही नंबर आपने ऊपर से नीचे ऐड करते हुए चलना है। Two plus two four, four plus two six, one plus two three, three plus two five, zero plus two two, two plus two four. तो आपकी टेबल बनके तैयार हो चुकी है और लास्ट वन आ जाएगा हमारा seven zero seventy. Seven one seven, fourteen, twenty one, फिर twenty eight, thirty five, forty two, forty nine, fifty six, sixty three. तो देखिए कितनी आसानी से आपने इस टेबल को कवर किया है। नेक्स्ट मैं आपको इससे थोड़ा और बड़ा हम नंबर लेते हैं। बॉक्स आपको इस तरह से बनाना है, बिल्कुल आसान है। ये बनाने के बाद अब हम देखते हैं 17 की टेबल। ठीक है, 17 की टेबल कैसे आएगी। लास्ट बॉक्स हमारा हो जाएगा, ये तो आपको पता ही है 170। काउंटिंग किस ऑर्डर में लिखेंगे हम? काउंटिंग हम लिखेंगे यहाँ से one two three four five six seven eight nine. ठीक है, काउंटिंग लिखने के बाद फिर हमें ये वर्ड फर्स्ट लिख देना है यहाँ पे। अब मैंने आपको बताया था वन है तो वन से नेक्स्ट नंबर होता है टू, तो आपने क्या करना है, टू को ऐड करते हुए चलना है इस तरफ। One plus two three, three plus two five. अब जो यहाँ पे थर्ड प्लेस पे नंबर आया यही आपने नीचे की तरफ ऐड कर देना है। One plus five six, six plus five eleven, three plus five eight, eight plus five thirteen, five plus five ten, ten plus five fifteen. तो देखिए ये आपकी टेबल बन चुकी है। कितनी आसानी से देखिए आप इस टेबल को बना पा रहे हैं। Seventeen, thirty four, fifty one, sixty eight, eighty five, one zero two, one one nine, one three six, one fifty three. ऐसे ही हम कुछ और बड़ी टेबल्स लेके देखते हैं।
नेक्स्ट हम बनाएँगे एक और बड़ी टेबल 47 की। अब ये बॉक्स आपको बनाना आ गया होगा। इस तरह से कुछ बनाना है आपने बॉक्स को और फिर इस तरह से। अब हमें जो टेबल बनानी है 47 की टेबल बनानी है तो यहाँ पे हम लिखेंगे counting one two three four five six seven eight nine ठीक है? अब जो टेबल हमें बनानी है 47 तो 4 यहाँ पे लिखेंगे। अब 4 से एक नेक्स्ट वर्ड होता है काउंटिंग में 5 तो 5 इसमें प्लस कर दीजिए 9 9 में 5 प्लस करेंगे तो 14 अब यहाँ पे जो वर्ड आया है वो नीचे की तरफ़ ऐड कर देना है आपने सब में। 4 plus fourteen eighteen eighteen plus fourteen thirty two ठीक है? और इसके बाद 9 प्लस फोर्टीन करेंगे तो 23 और 23 में 14 प्लस करेंगे तो 37 यहाँ पे 14 की टेबल भी आप कह सकते हैं या फिर 14 ऐड करेंगे 28 और यहाँ पे आ जाएगा 42 और लास्ट बॉक्स होता है हमारा 10 पे 47 और 0 470 तो देखिए कितनी आसानी से आप इस टेबल को बना सकते हैं। नेक्स्ट हम बनाएँगे 97 की, उसमें थोड़ा और ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आप ध्यान से देखेंगे वीडियो को तो बिल्कुल ही आसानी से हम इसको कर पाएँगे। सिर्फ़ हमें बनाना है बॉक्स, ये बन गया हमारा बॉक्स। अब जो टेबल हमें बनानी है 97 की, अब इसमें 9 आ रहा है बीच में, तो ये टेबल और भी ज़्यादा आसानी से आप बना पाएँगे। पहले तो आपको लिखनी है counting one two three four five six seven eight nine.
ये प्रोसीजर तो भी ऐसे ही कर रहा है।
अब आपको 797 की टेबल बनानी है, तो आप क्या करेंगे, नीचे वाले कॉलम में सेवन सेवन सेवन, फिर एक एक्स्ट्रा एट एट एट, फिर नाइन नाइन नाइन। उसके बाद आपने क्या करना है, काउंटिंग लिख देनी है। काउंटिंग कैसे, zero one two three four five six seven eight और लास्ट बॉक्स हमारा होता है 970। तो देखिए कितनी आसानी से बिना किसी मल्टीप्लाई या ऐड के हमने इस इतनी बड़ी टेबल को कंप्लीट किया है। तो ये थी आपकी आज की ट्रिक वीडियो। इसमें हमने स्टडी किया ऐसी टेबल्स को जिनके यूनिट प्लेस पे आता है सेवन। ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। धन्यवाद।